Salman Khan की ईद दो हज़ार बीस में रिलीज होने वाली film Radhe India's most wanted cop की शूटिंग dabangg three की रिलीज से पहले होगी शुरू, जानिए पूरी डिटेल। जी हां, सुपरस्टार salman khan इन दिनों बेहद बिजी चल रहे हैं। बैक टू बैक काम कर रहे salman khan ने हाल ही में dabangg three की शूटिंग खत्म की। इन दिनों सलमान टीवी के reality show Bigg Boss thirteen को भी होस्ट करते नजर आ रहे हैं। इसके अलावा इन दिनों वह अपनी आगामी फिल्म, जो कि ईद दो हज़ार बीस में रिलीज होगी, की तैयारी में भी बिजी है। साल दो हज़ार बीस में ईद के दौरान रिलीज होने वाले salman khan की फिल्म का नाम है Radhe India's most wanted cop. Film से जुड़े एक सूत्र ने खुलासा किया है कि radhe के लिए स्क्रिप्ट लॉक हो चुकी है और प्री प्रोडक्शन का काम पूरे जोश के साथ चल रहा है। निर्देशक prabhu deva बड़े पैमाने पर dabangg three के पोस्ट प्रोडक्शन के साथ साथ इस फिल्म के लिए काम कर रहे हैं। dabangg three के रिलीज होने से पहले सलमान और Prabhu Radhe India's most wanted cop की शूटिंग शुरू कर देंगे। Radhe India's most wanted cop की शूटिंग चार नवंबर से मुंबई में होगी। शुरुआती खबरों में कहा गया था कि इस फिल्म का नाम radhe है। इस पर सूत्र ने बताया कि हाँ, लेकिन फिल्म के निर्माता सोहेल खान ने Radhe India's most wanted cop के नाम को ही रजिस्टर करवाया था। यह फिल्म के प्लॉट के हिसाब से मेल खाता है। आपको बता दें, यह film Korean drama film the Outlaws का हिंदी रीमेक है। सलमान की ईद दो हज़ार बीस की इस फिल्म को लेकर जल्द ही घोषणा हो जाएगी। सूत्र ने संकेत दिया कि फिल्म की घोषणा के साथ बाकी की स्टारकास्ट का भी ऐलान कर दिया जाएगा। तो आपको भाईजान की फिल्म का कितना इंतजार है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।